प्लॉप वाई डिक वहाँ एक हल चलाने वाला लड़का था जिसका नाम डिक था जो कभी कबार हमारे खेत में आता था जब उसने वो सब खा लिया जो वो चाहता था तो वो जवान घोड़ों के साथ पत्थर और लकडियों से लकडियां फैंकर मजे करता ता के वो भागें हमें इस से कोई एतराज ना होता क्योंके हम भाग जाते पर कभी कबार एक पत्थर लगता और हम जखमी हो जाते एक दिन वो इस खेल में था और उसे मालूम ना था के मास्टर उससे अगले खेल में हैं वाचिंग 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 उन देख रहे हैं कि क्या चल रहा है ओवर दे हैज ही जाम्ट इन अ स्नैप चाडियों से वो स्नैप में उचल पड़े और डिक को बाजू से पक्ड़ा ये गेव हिम सच अ बाक्स उन्दे इर बाक्स मेंज हिट करना या मारना ये गेव इम सच अ बाक्स उन्होंने उसको कान पर मारा As made him roar with pain and surprise जिस से उसको दर से बिन बनाहट में दर से और हिरानगी से बिन बनाहट महसूस हुई As soon as we saw the master we trotted up nearer to see what went on जैसे ही हमने master को देखा हम उनके पास चल का गए देखने कि क्या हुआ है to see what went on bad boy he said bad boy to chase the coils बुरा लरका उन्होंने कहा बुरा लरका कि जवान गोरों को पकर रहा है या उनका पीछा कर रहा है This is not the first time ये पहली दफ़ा नहीं है not the second नहीं दूस्ती दफ़ा है but it shall be the last ये आखरी दफ़ा है dear ये लो take your money अपने पैसे लो and go home और अपने घर जाओ I shall not want you on my farm again मैं तुम्हें अपने फार्म पे दुबारा नहीं देखना चाता So we never saw a dick anymore इसलिए हमने डिक को फिर कभी नहीं देखा Old Daniel the man who looked after the horses बुढ़ा डैनियल वो इनसान जो घोरों की देख भाल करता था Look after means देख भाल करना Was just as gentle as our master वो हमारे master की तरह नरम दिल या रहम दिल था So we were well off इसलिए हम ठीक थे Adapted from Black Perry by Anna Swell Anna Swell एक नाम है राइटर का नाम है जिन्होंने ये paragraph Black Beauty एक स्टोरी है वहां से लिया है Thank you so much students